नमस्कार आप देख रहे हैं नक्षणाई न्यूज और मैं हूँ आपके साथ दिनेश कुमार इंडिया गठबंदन के 28 घटक दल जिनमें आम सहमती तो बनती नहीं नजर आ रही है लेकिन तमाम उन बैठकों में एक साथ नजर आये हैं और विपकसी आवाज को बुलंद करने की कोशिस कर रहे हैं जी हाँ ये तमाम वो घटक दल हैं जिनमें कॉंग्रेस पार्टी अगवाई की भूमिका में नजर आ रही है तो तमाम छेत्रिय दल अपने अपने राज्यों में मजबूती का दावा करते नजर आ रहे हैं लेकिन आपको बता दें कि देश की राजनित ती नजर आती हैं और देश में करीब 16 फिस्दी दलित आबादी है जिसको साधने की कोशिस मायवती के तरफ से लगातार जारी रहती है लेकिन उस वोट बैंक में सेंद लगाने की कोशिस करते नजर आ रहे हैं अब आजाद पार्टी के सयोजक चंदर शेकर रावन जी हां कि आने वाले 2024 के चुनाओं में कही ना कहीं चंदर सेकर रावन नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाप उतरने वाले हैं और ऐसे में क्या वो इंडिया गठ बंदन में शामिल होने की कोशिस कर रहे हैं ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो गया है क्योंकि जिस प्रकार से पिछले सेकर रावन शामिल हो सकते हैं क्योंकि उन्होंने का देश की लोकतांत्री प्रकिरिया पर प्रहार हो रहा है देश के तमाम उन विपक्सी संसदों को संसद से निलंबित किया जा रहा है और जिसके आधार पर यहां लोकतंत्र बचाना विपक्स की प्राथमिक्ता बनी जो है मुझूदगी दज की जाएगी इस पर सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है फिलाल इस खबर में इतना ही देश-दुनिया की तमाम बड़ी ख़बरों के लिए आप देखते रहेए नेक्स्ट नाइ न्यूज